Hello Friends, इस क्लास में हम लोग देखेंगे कि जो भी हम लोग Cross-site scripting का जहाँ पे हम लोग को vulnerability मिलता है ना, तो उसका इम्पैक्ट क्या होता है। लाइक तो यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि जब Cross-site scripting का कुछ vulnerability मिलता है तो वहाँ पे हम लोग कोई भी जावा स्क्रिप्ट को, जावा स्क्रिप्ट जो कोड होता है उसको मैं रन करा के हम लोग लाइक कुछ भी कर सकते हैं। ओके, तो हम लोग क्या क्या कर सकते हैं ये चीज़ हम लोग देखेंगे। अटैकर लाइक हम लोग क्या एनीथिंग को रन करा सकते हैं, ठीक है, ये चीज़ हम लोग समझेंगे, कौन सा कोड को रन करा सकते हैं जावा स्क्रिप्ट का और हम लोग क्या क्या कर सकते हैं। तो हम लोग प्रीवियस क्लासेस में आपको देखे होंगे I think ये चीज़ Cross-site scripting के बारे में पढ़े थे हम लोग, स्टीलिंग क्रेडेंशियल देखे थे कि कैसे हम लोग लाइक जिसमें XSS का vulnerability होता है ना, तो कैसे हम लोग उस वहाँ का पासवर्ड आईडी पासवर्ड वो निकालते हैं, जो भी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है वो निकालते हैं। होप आप नहीं देखे होंगे तो देख लीजिए वीडियो को। तो आज के क्लास में हम लोग देखेंगे सेशन हाईजैकिंग या Account Hijacking. जहाँ भी आपको लाइक XSS का vulnerability मिलेगा ना, तो वहाँ पे आप सेशन हाईजैकिंग कर सकते हैं, ओके, या Account Hijacking भी बोल सकते हैं। इसमें हम लोग कैसे करते हैं सारा कुछ समझते हैं, ठीक है। तो हम लोग लाइक सेशन हाईजैकिंग को लाइक एक्सेस के हेल्प से हम लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें होता क्या है मैं आपको सारा समझाता हूँ। जैसे यहाँ लिखा हुआ है H T T P cookies can be access by JavaScript if the H T T P only flags is not present in the cookies. तो हम लोग सब बेसिक पर समझते हैं होता क्या है, ओके। तो मैं क्या करता हूँ, एक क्रोम में आता हूँ, यहाँ पे ये D B D B W खुला हुआ है मेरा, और एसक्यूएल इंजेक्शन में मैं गया, सॉरी मैं पहले सेटिंग में जाता हूँ, डी बी एस सिक्योरिटी में लो कर देता हूँ इसको, ओके। मैं रिफ्लेक्टेड में एक्सेस रिफ्लेक्टेड में एक रिफ्लेक्टेड को मैं कॉपी करता हूँ, टाइप करने में बहुत टाइम लग जाएगा इसलिए मैं रिफ्लेक्टेड एक्सेस को मैं कॉपी किया यहाँ पे, ओके। देन देन पेस्ट, यहाँ पे ये एक्सेस का मतलब कि दे रहा है, यहाँ पे पॉपअप दे रहा है, ओके ओके। तो मुझे डॉक्यूमेंट देखना है, लाइक डोमेन का डॉक्यूमेंट देखना है, ओके। तो मैंने इसको कॉपी किया, उसको मैंने पेस्ट किया, ओके। तो ये एक टाइप से देख सकते हैं सिक्योरिटी लो दे रहे हैं, और यहाँ पे पी एच पी आई बी दिया हुआ, सेशन आई डी दिया हुआ है, ये सेशन आई डी दिया हुआ है। आप यहाँ पे काम करते क्या है, ये एक, एक टाइप से आपका नॉर्मल XSS को बोल सकते हैं। लाइक आपने नॉर्मल एक्सेस निकाला, कुकीज का आपने शो करवाया, आप डोमेन का देखें तो ये जो आप लोग का सेशन आईडी होता है ना, कहाँ पे से, सेव होता है आप लोगों को पता है क्या? I think आप लोगों को नहीं मालूम होगा। सेशन आईडी हम लोग कुकीज के अंदर सेव होता है। आपको देखना है तो यहाँ पे आइए इंस्पेक्ट कर लीजिए, ओके। और यहाँ पे आप आइए, यहाँ पे भी इसको मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, एप्लीकेशंस में आइएगा, ओके, वेट, स्टोरेज में, सेशन स्टोरेज में H T T P local host, यहाँ पे आपको सेशन आईडी मिल जाएगा, देख सकते हो यहाँ पे, okay. Save from helper extension, sorry extension का ये दिखा रहा है, ये रहा कुकीज, ओके, यहाँ पे देख सकते हैं कुकीज। तो यहाँ पे डी वी डब्ल्यू ए का सेशन आईडी देख रहे हैं, यहाँ पे की value P H P I D, session I D, security low है। तो यहाँ पर जो सेशन आईडी, जब भी हम लोग कोई चीज़ लॉगिन करते हैं, जैसे मैंने इसको लॉगिन किया, ओके, तो इसका एक सेशन आईडी क्रिएट होता है। हर कुछ का एक लॉगिन करने पर सेशन आईडी क्रिएट होता है। जैसे मैं आपको एग्जांपल लेके दिखाता हूँ, जैसे मैं इसको पहले लॉग आउट कर देता हूँ, फिलहाल लॉग आउट, ओके, लॉग आउट कर दिया, ओके। तो मैंने इसको क्या किया, लॉग आउट कर दिया। लॉग आउट किया तो यहाँ पे आपका सेशन आईडी एक क्रिएट नहीं हुआ होगा। मैं इंस्पेक्ट में आता हूँ, ओके, गो टू स्टोरेज और यहाँ पे लोकल होस्ट। फिर मैं इसको रिफ्रेश करूँ करूँ तो फिलहाल यहाँ पे सेशन आईडी इसलिए शो करा है, मैंने ऑलरेडी इस पर लॉगिन किया हुआ था, कुकीज़ में सेव हो चुका है मेरा सेशन आईडी। मैं दिखाऊँ कैसे, आपको बिलीव नहीं होता है ना, तो मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा ये ऑटोमेटिक आईडी पासवर्ड दिखा देगा कि सेव हुआ हुआ है। देखो यहाँ पे दिखा रहा नीचे में, इसको मैं डिलीट कर दूंगा तो यहाँ से डिलीट हो जाएगा। तो इसमें होता क्या है कि हम लोग जब लॉगिन करते हैं ना तो एक सेशन आईडी क्रिएट होता है। ओके, मैं इसको पहले लॉगिन कर देता हूँ, फिर खुलेगा। ओके, फिर मैं डी वी डब्ल्यू सिक्योरिटी में गया, लो की लो है, लो ऑलरेडी है। ओके, तो यहाँ पे हर एक मतलब क्या कि कोई भी लॉगिन करते हैं ना तो एक सेशन आईडी क्रिएट होता है। ओके, जैसे यहाँ पे दिखा दिखा रहा हूँ, फिर से मैं दिखा देता हूँ। डी वी डब्ल्यू सेशन ये दे रहे हैं, ये दे रहे हैं, P H P I D. तो ये सेशन आईडी के द्वारा आप बिना आप आईडी पासवर्ड जाने हुए सेशन आईडी आप जान लेंगे ना किसी का भी, तो आप लॉगिन कर सकते हैं। सिर्फ सेशन आईडी आप जानने के बाद लॉगिन कर सकते हैं। आपको ज़्यादा नॉलेज आना है कि कैसे इसको लॉगिन कर सकते हैं तो मैं आपको एक वीडियो दिखाना चाहूँगा, वो वीडियो देख लेना, मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। वेट, ओके, आपको शो करता हूँ। आप मेरे वेबसाइट पर आना, thetechunique पे, एकेडमी पे, ओके। और कहाँ पे आपको मैंने बताया कि कहाँ बिना आप सेशन आईडी बस जान के आप लॉगिन कर सकते हैं। 365 days course के अंदर आओगे तो यहाँ पे एक वीडियो मैंने डाला हुआ है, क्योंकि यूट्यूब तो वीडियो अलाउ नहीं करता है, इसलिए मैंने यूट्यूब पे नहीं डाला। ये वाला मैंने फेसबुक अकाउंट का हैक करके दिखाया था, लाइक कि कैसे सेशन हाईजैकिंग हाईजैकिंग कर सकते हैं इसके द्वारा। और ये, ये देख सकते हो मेरे पास सेशन आईडी दिया हुआ है, दो, एक सी यूजर दिया हुआ है, एक सेशन आईडी है।
Friends, इस क्लास में हम फेसबुक आईडी को
तो मैं क्या करता हूँ, इसको बस एडिट एडिटर में डालता हूँ, लाइक सेशन आईडी यहाँ पे देख सकते हो एडिटर में डाल रहा हूँ, और जैसे मैं लॉगिन करूँगा लॉगिन हो जाएगा। तो यहाँ पे वैल्यू डाल रहा हूँ जो भी है, मैग्नीफायर से मैं ऑन कर देता हूँ। तो बस आपको सेशन आईडी मालूम पड़ जाएगा ना, ठीक है, किसी विक्टिम का, तो आप अटैकर क्या कर सकते हैं, उसका लॉगिन कर सकता है बिना आईडी पासवर्ड डाले हुए। देखो वैल्यू डाला, अब बस सेशन सी यूजर डालेगा सेशन आईडी को, अब बिना अब बस रिफ्रेश करके लॉगिन हो जाएगा।
फिर हम लोग यूजर वाला डेटा को गायब हो चुका है, मैं मुझे फिर से अपलोड करना पड़ेगा, तो मुझे फिर से मुझे ऐड करना सी स्लैश यूजर और सेशन आईडी को।
मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे देखो सी यूजर डाला, अब मैं जैसे सेशन आईडी को डालूंगा ना, अब देखो ओके करूँगा, मैं रिफ्रेश करता हूँ जी, ओके, मैं जैसे रिफ्रेश करूँगा, देखो क्लिक करूँगा रिफ्रेश करूँगा ना, यहाँ पर देखो राइट क्लिक किया और रिफ्रेश किया ना, लॉगिन हो जाएगा बस सेशन आईडी डालने के बाद देखो फेसबुक लॉगिन हो गया।
तो सेशन आईडी को मैंने यहाँ पे और इसको ओके सेशन पे क्लिक करते ओके करना है, और जैसे रिफ्रेश करेंगे ना बिना आईडी पासवर्ड डाले हुए फेसबुक ओपन हो जाएगा, बस आपके सामने है। ये देख सकते हैं मैंने जैसे रिफ्रेश करूँगा यहाँ पे हम लोग का फेसबुक आईडी ओपन हो गया, तो मतलब इस फेसबुक आईडी हैक हो गया।
तो इसके द्वारा हम लोग कर सकते हैं। तो इसका मतलब क्या है कि जब भी किसी में एक्सेस वल्नरेबिलिटी होता है ना किसी वेबसाइट में, किसी भी वेबसाइट में, तो हम लोग उसका सेशन आईडी को हम लोग निकाल सकते हैं। समझ में आ रहा है कितना गजब वल्नरेबिलिटी है। हम लोग सेशन आईडी पता कर सकते हैं उस यूजर का, उस लॉगिन जो लॉगिन किया ना उस यूजर का हम लोग पता कर सकते हैं। ओके, यही चीज़ हम लोग पढ़ेंगे। तो यहाँ पे सेम इसी सेशन आईडी को कुकीज़ के द्वारा दिखा रहा हूँ, लाइक स्क्रिप्ट में लगा के, तो सेशन आईडी यहाँ पे शो कर रहा है जो वहाँ पे था। ओके, तो हम लोग इसको कैसे हम लोग इसको हैक करें, लाइक मैं हैकर हूँ और मुझे मालूम है इस पर लाइक एक्सेस का मिलती है, तो मैं कैसे सेशन आईडी को हाईजैक करूँ। तो एक टाइप से सेशन आईडी को हाईजैक कर लूँगा तो एक टाइप से अकाउंट को भी हाईजैक कर लूँगा ना, लॉगिन कर लूँगा, एडमिन पैनल में लॉगिन कर लूँगा, आईडी पासवर्ड मेरे पास आ जाएगा। तो बिना आईडी पासवर्ड का मैं लॉगिन कर लूँगा with the help of session ID. ये चीज़ मालूम होगा कि जब भी कोई चीज़ ओपन होता है तो सेशन क्रिएट होता है, सेशन कहाँ पे सेव होता है, कुकीज़ में होता है। ये चीज़ आपको I think मालूम होगा।
तो यहाँ पे हम लोग पार्टिकुलर यूजर का हम लोग लाइक देख सकते हैं, लाइक कैसे कर सकते हैं। ओके, किसी भी पार्टिकुलर यूजर को देख सकते हैं। ओके, तो इसको हम लोग कैसे करना है हम लोग समझाते हैं आपको। तो एक चीज़ मैं ये बोलना चाहूँगा ना कि आप लोग को पता होगा कि लाइक कैसे हम लोग करें, how to get the session cookies, ठीक है। सेशन कुकीज़ हम लोग को मिले कै-, मिले कैसे, मुझे, मुझे मिले मतलब कि आ, मुझे चाहिए सेशन आईडी, कैसे हम लोग हाईजैक करें किसी भी यूजर का। तो आप जावा स्क्रिप्ट पढ़िएगा ना, जावा स्क्रिप्ट कोड रन कर सकते हैं। और मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं एग्जांपल करता हूँ, डॉम क्रिएट करूँगा। डॉम का मतलब क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। डॉम आप गूगल पर सर्च कीजिएगा, जावा स्क्रिप्ट लिखिएगा तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। जावा स्क्रिप्ट, ओके, जिसका डॉक्यूमेंट बोलते हैं, सब डॉक्यूमेंट के बाद बोलते हैं, ठीक है, इस पर ही समझ में आएगा। इसमें डॉक्यूमेंट एक क्रिएट करेंगे हम लोग। एक हम लोग इमेज मेरे पास एक कोड है, जावा स्क्रिप्ट कोड, ठीक है। आप देख सकते हैं नॉर्मल पेलोड से दूसरा पेलोड है, Account Hijacking का पेलोड। इसमें क्या करते हैं, इमेज न्यू इमेज क्रिएट करते हैं हम लोग, एक नया सा इमेज हम लोग क्रिएट करेंगे, ठीक है। और इस इमेज में ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा और इसको हम लोग सोर्स फाइल को रिराइट करेंगे, लाइक अपने हैकर के, लाइक यहाँ पे देख सकते हैं I M G S R C दिया हुआ है ना, तो ये मेरा हैकर का जो आपका लाइक अटैकर का I P है ना, जिसको आप सेशन I D जहाँ से मिलेगा, तो उसका ये दिया हुआ है। तो इस पर हम लोग रिराइट करेंगे सेशन I D को, ओके। तो ये जो भी सोर्स कोड होगा ना, एस आर सी मतलब सोर्स कोड, जितना भी नया डॉक्यूमेंट में जो क्रिएट होगा ना, तो वो मेरे पास आ जाएगा अटैकर के पास, डॉक्यूमेंट कुकीज, यहाँ स्क्रिप्ट है इसको रन कराने का, ओके। तो अटैकर को मिल जाएगा ये चीज़। तो इसको कैसे करते हैं, स्टार्ट करते हैं सारा सब समझना। पहले मैं जैम्प सर्वर ओपन कर दिया, तो यहाँ पे मेरा जैम्प सर्वर ओपन किया तो मेरा मेटास्प्लॉइट लोकल होस्ट पे चल रहा है, ओके। तो मैं क्या करता हूँ, देखो कैसे करता हूँ सारा कुछ। तो यहाँ पे होता है क्या, थोड़ा सा पीपीटी भी पढ़ लेते हैं क्योंकि ये भी नॉलेज लेना ज़रूरी है, इंग्लिश में भी लेना ज़रूरी है, हिंदी में तो मैंने समझा दिया सारी चीज़। तो H T T P cookies can be accessed by JavaScript if the H T T P only flag is not present in the cookies, okay. One of the most common access attack vectors in the hijack legitimate user account by stealing their session cookies, जिसे मैंने बताया हाईजैक कर सकते हैं, स्टीलिंग करने का सेशन कुकीज कैसे होता है मैंने प्रैक्टिकल दिखा दिया। This always attacker to impersonate victims to access any sensitive information और functionality on their behalf. An attacker can in insert the following JavaScript code in the vulnerable field. जैसे मैंने बताया vulnerable field में JavaScript code को इंसर्ट करेगा, जो मैंने आपको बताया, जो आपने मैंने अभी बनाना सिखाया, लाइक यहाँ पे ये वाला, इसमें क्या क्या एक इमेज किया, डोम में आपको नया क्रिएट करके देगा, ठीक है। आपको जावा स्क्रिप्ट पढ़िएगा तो आपको समझ में आएगा डोम क्या होता है, कैसे काम करता है, डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल होता है, ठीक है, ट्री जैसे होते हैं, इसमें आप पढ़िएगा समझ में आपको आएगा, बहुत कुछ समझ में आएगा। यहाँ पे डोम होता है, कैसे काम करता है, इसके बारे में पढ़िएगा समझ में आएगा। तो डोम में एक ऑब्जेक्ट क्रिएट करके देगा, ठीक है। तो एक न्यू इमेज बनेगा, इमेज बनाने के बाद हम लोग का सोर्स कोड को रिराइट करेंगे। यहाँ पे देख सकते हो सोर्स कोड को रिराइट करेंगे अपने हैकर अटैकर के लाइक सर्वर पर बोल सकते हैं। और मैंने यहाँ पे लिसन करके रखूँगा एक पोर्ट को एट जीरो एट जीरो को, ठीक है, नेट के द्वारा, और मुझे मिल जाएगा, यहाँ से रिसीव हो जाएगा। तो मैं सब कुछ आपको करके दिखाता हूँ कैसे होता है। तो पहले हम लोग पीपीटी थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, थोड़ा सा बेसिक नॉलेज पढ़ लेंगे, फिर उसके बाद स्टार्ट करेंगे।
तो यहाँ पे क्या है session like when the victim access the page containing the JavaScript payload, जब विक्टिम लाइक एसेस करेगा उस पे, लाइक पेज को, their browser will be H T T P request to attacker server. H T T P request जितने भी होंगे ना वो ब्राउजर मतलब भेज देगा मेरे को, ठीक है, उसका सेशन आईडी जो भी है सब भेज देगा। और जो नेटकैट है ना, netcat listener was setup in the order to steal and cookies. Netcat एक लिसनर है मेरा, जो मैं आपको बताऊंगा, वो मैं लाइक इस कुकीज़ को स्टील करने के लिए यूज करूँगा, सेटअप करके रखूँगा। All an attacker needs to do this to set the stolen cookies in their browser in order to impersonate. मतलब क्या, जो भी स्टील कुकीज़ मिलेगा ना तो वो मैं अपने ब्राउजर में डालूंगा। The victim by taking over their session, जो सेशन जब उसका मिल जाएगा ना वो मैं डालूंगा ना। Assuming the malicious user can be manage to compromise an administrator account to attacker could gain full control of the web applications. इसका मतलब क्या, मैं एग्जांपल समझा, समझाता हूँ कि जब अटैकर क्या करेगा, उसका सेशन आईडी उसको मिल जाएगा ना, तो वो अपने ब्राउजर पे ऐड करेगा। अपने ब्राउजर पे जब ऐड करेगा ना तो वहाँ से हम लोग को पूरा एक्सेस मिल जाएगा। लाइक आप कोई भी एक्सेस ले सकते हैं उसका, लाइक, अ, अकाउंट का आईडी पासवर्ड मिल जाएगा तो आप पूरा एडमिनिस्ट्रेटर का अकाउंट का आईडी पासवर्ड ले सकते हैं। जैसे इस वीडियो में मैंने बताया वाइफ, इसमें आप देखे होंगे तो कैसे मैंने बस आईडी में बस ये सेशन आईडी बस दो है मेरे पास, इसके द्वारा मैं क्या किया अकाउंट का पूरा एक्सेस ले लिया।
Hello Friends, इस क्लास में हम लोग फेसबुक आईडी को हैक करके देखेंगे विद the help of session. और जैसे रिफ्रेश करेंगे ना तो बिना आईडी पासवर्ड डाले हुए फेसबुक ओपन हो जाएगा।
बस जैसे मैं रिफ्रेश करूँगा यहाँ पे मेरा पूरा एक्सेस आ जाएगा अकाउंट का, अकाउंट टेक ओवर कर लिया।
करूँगा यहाँ पे हम लोग का फेसबुक आईडी ओपन हो गया।
देखो रिफ्रेश करने के बाद इस टाइप से वीडियो देख लेना मालूम पड़ जाएगा।
तो मतलब सी यूजर ऐड करता हूँ, सी स्लैश यूजर, और इसका टोकन आईडी जो भी है इसको मैं डाल देता हूँ सेशन आईडी को।
तो इस टाइप से होता है। और आपको पूरा डिटेल में सीखना है तो मेरा bug bounty का कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो, कोई बड़ा बात नहीं है। मैंने बेसिक से स्टार्ट करता हूँ सारा कुछ।
तो सेशन आईडी को मैंने यहाँ पे डालने के बाद और इसको ओके सेशन पे क्लिक करके ओके करना है।
इस टाइप से हम लोग अकाउंट टेक ओवर कर सकते हैं।
और जैसे रिफ्रेश करेंगे ना तो बिना आईडी पासवर्ड डाले हुए फेसबुक ओपन हो जाएगा।
ओके, थोड़ा सा और पढ़ लेते हैं पीपीटी में क्या दिया हुआ है। Okay, let's assume that sensitive cookies are protected by the HTTP only flag.
बस आपके सामने है, ये देख सकते हैं। मैंने जैसे रिफ्रेश करूँगा यहाँ पे हम लोग का फेसबुक आईडी ओपन हो गया। तो मतलब इस फेसबुक आईडी हैक हो गया।
This will be inform the browser that cookies cannot be accessed by client side scripting.
तो उम्मीद है आप लोग को समझ में आया होगा। तो thanks watching this class.
This may
हम लोग का
हाँ सर, खुल गया, खुल गया।
hide uh, hinder attack from hijacking account using the method of however it is not sufficient to limit them to undertaking or damage the attack web application.
फेसबुक आईडी को देखते हैं कैसे ओपन होता है।
Okay, तो चलिए हम लोग प्रैक्टिकल आप करके देखते हैं कैसे किया जाता है। होप सबको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा करना क्या है। सिंपल सा मैंने एक, इसमें मतलब XSS का vulnerability है इस पैरामीटर पे, तो मैं अपना एक पेलोड बनाया हूँ। एक पेलोड में न्यू इमेज बन रहा है, ठीक है, इतना समझ लीजिए। एक आईपी जो भी मतलब कि अटैकर क्या करेगा इस पर उसको मिल जाएगा उसका सेशन आईडी। तो मैं क्या करता हूँ सेशन आईडी को कॉपी करके रखता हूँ। सबसे पहले मैं लिसन करता हूँ अपना पोर्ट को जिस पे हम लोग के पास आएगा डेटा, जिसके पास जिस पे हम लोग का डेटा आएगा सेशन आईडी हैक होने के बाद। ओके, ओके, ये मेरा ओपन कर रहा है लिनक्स को। <clears throat> तो यहाँ पे मैं लिनक्स ओपन कर दिया और मैं यहाँ क्या रूट डाला, पासवर्ड डाला, एंटर किया और आपको पता चल गया सेशन आईडी से हम लोग क्या क्या कर, कर सकते हैं। आप कोई भी लॉगिन कर सकते हैं अकाउंट में, जब सेशन आईडी आपके पास मिल जाएगा तो किसी का भी आप एडमिन अकाउंट में लॉगिन कर सकते हैं। Hope you know about that जो मैंने अभी दिखाया। ओके, तो उसको हम लोग पढ़ेंगे, ठीक है, hacking कोर्स में हम लोग पढ़ते हैं सेशन हाईजैकिंग उसको बोलते हैं, ठीक है। मॉड्यूल नंबर मैं आपको दिखा देता हूँ कौन सा मॉड्यूल है, एक बार दोबारा वेट करो, यहाँ पे मैं आपको दिखाऊँ, आप गूगल पे आइएगा ना, सी एच लिखिएगा फिलहाल। तो यहाँ पे पहला उसको मैं ओपन कर देता हूँ ये वेबसाइट को, और यहाँ पे नीचे आओगे ओके एक्सेप्ट कुकी देखो यहाँ कुकीज एक्सेप्ट करने के लिए बोल रहा है। ओके कोर्स आउटलाइन में गया तो यहाँ पे देखो आपको सेशन हाईजैकिंग इलेवन में, मॉड्यूल नंबर इलेवन में सिखाया जाएगा कैसे होता है। ये चीज़ का यूज़ करके हम लोग जावा स्क्रिप्ट में रन करेंगे। तो क्या करता हूँ, यहाँ पे मेरा लिनक्स ओपन आई थिंक हो ही गया होगा। फिलहाल मैं इसको कट कर देता हूँ, कोई फ़ायदा नहीं है, कोई फ़ायदा नहीं, फालतू का रिसोर्स खाएगा। ओके तो मैं क्या करता हूँ, दो आई दो ओपन करता हूँ, एक यहाँ हो गया, एक और ओपन करता हूँ, न्यू विंडो। ओके तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, नेटकैट का यूज़ करूँगा। लाइक नेटकैट क्या है, लाइक यहाँ पे देख सकते हैं, इसका यूज़ करूँगा netcat hyphen N L P, okay, and eight zero zero. Okay मैं लिसन करता हूँ। ओके लिसनिंग हो गया। और यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, I have config करके देख लेता हूँ अपना I P सही है, वन फोर्टी टू है, यहाँ पे देख सकते हो, मिला लो one forty two eight zero zero. मैं क्या करता हूँ, उसको कॉपी करता हूँ। ओके और सबसे पहले मैं आपको एग्जांपल में दिखा देता हूँ बर्प सूट के द्वारा कैसे होता है सब कुछ, कैप्चर कैप्चर हो रहा है बर्प सूट के द्वारा, वो भी मैं दिखा देता हूँ साथ में। तो मैं क्या किया, इसको मैं पेस्ट किया। रन करने से पहले मैं बर्प सूट का कैप्चर करके दिखा देता हूँ कि होता है कि नहीं होता है, क्योंकि मेरे पास तो मिल ही जाएगा, लेकिन बर्प सूट के द्वारा भी दिखा दूँ कि मुझे लाइक कैसे इसका सेशन I D होता है क्रिएट। इंटरसेप्ट ऑन किया, सबमिट किया यहाँ पे, तो बर्प सूट में पूरा सेशन आईडी आ गया होगा इसका। पढ़ो यहाँ पे स्क्रिप्ट आ गया, वन लेवल दिया हुआ है। देखो P H P session I D यहाँ पे शो हो रहा है, सिक्योरिटी लो है, और हैकर के पास भी मिल गया हुआ, ये तो मुझे मिला रिक्वेस्ट, यूजर को मिला, लेकिन हैकर को यहाँ पे रिक्वेस्ट मिल गया हुआ। आई थिंक वेट कर दिखाता हूँ, यहाँ पे अभी तक नहीं आया, मैं फॉरवर्ड करूँगा तभी आएगा ना, क्योंकि यहाँ पे फॉरवर्ड नहीं हुआ है। ओके लेट्स फॉरवर्ड, मैं इंटरसेप्ट ऑफ कर देता हूँ। देखो हैकर को मिला हुआ बिना। अब बर्प सूट में ये मैं इसलिए ओपन करके दिखा रहा हूँ, मैं दिखा रहा हूँ कि आपको कैसा मतलब कि सेशन आईडी मिलता है। देखो यहाँ पे मिला ना, सिक्योरिटी है, P H P session ID. आप सेशन आईडी मिल गया, ब्राउजर में डाल लिया, आप लॉगिन कर लीजिए उस यूजर के द्वारा, अकाउंट टेक ओवर हो गया, Account Hijacking हो गया, बस इसी टाइप से काम करता है। देख सकते हैं एच टी टी पी मिला। मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ एक बार करके। फिर से मैं नेटक्रैप को ओपन किया, ओके लिसनिंग। मैं इस बार मैं आपको कैप्चर करके नहीं दिखाऊंगा, बर्प सूट का यूज़ करके नहीं दिखाऊंगा कैसे होता है कैप्चर, मैं इसको बंद कर देता हूँ। ओके यस why not. फिर मैं क्या करता हूँ, इसको बंद कर देता हूँ, लोकल होस्ट को मैं दोबारा ओपन करूँगा। Okay local host D V W A D V W A, okay enter किया। ये विदाउट बर्प सूट ओपन नहीं होगा, क्योंकि नहीं होगा इसलिए क्योंकि मेरा बर्प सूट ओपन नहीं है ना। मैं इसको क्रोम में कर लेता हूँ क्योंकि प्रॉक्सी यूज कर रहा है यहाँ पे। Local host slash D V W A slash D V W A, okay. और यहाँ पे मैं लॉगिन करता हूँ पहले, मुझे तो अपना एडमिन एडमिन इस बार आई थिंक दूसरा सेशन आएगा क्योंकि मैं अलग अलग ओपन किया हूँ। डी वी ए सिक्योरिटी में गया, <clears throat> लो किया, सबमिट किया, रिफ्लेक्टेड में गया, सेम चीज़ को मैं पेस्ट करूँ। आई थिंक ये रॉन्ग मैंने कॉपी किया था। ओके मैं दोबारा कॉपी करता हूँ, कॉपी किया और यहाँ पे मैं पेस्ट किया।
देखो अभी मैं लॉग सबमिट नहीं किया, मैं दिखा रहा हूँ अभी तक नहीं आया नहीं आया हुआ है। और जैसे मैं सबमिट करूँगा ना, यहाँ पे देखो पूरा सेशन आ गया। अब देख सकते हो इस बार दूसरा सेशन आया, क्योंकि मैंने उस बार विंडो मोजिला से मैंने ओपन किया था। देखो यहाँ दूसरा सेशन, यहाँ दूसरा सेशन है। लाइक इस टाइप से हम लोग सेशन आईडी को हैकजैक करते हैं, कोई भी अकाउंट को टेक ओवर कर सकते हैं। आप सेशन आईडी मिल गया, आप उसके द्वारा आप उसको यूज ब्राउजर में डालिए, आप उसका सेशन लाइक लॉगिन कर लीजिए बिना आईडी पासवर्ड का, कुछ भी कर सकते हैं। आई थिंक पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा और आपको समझ में आ गया इम्पैक्ट क्या है Cross-site scripting जहाँ रहता है वहाँ पे। होप बहुत मज़ा आया होगा। तो thanks for watching this class.